साल का दूसरा चंदर ग्रहन आगामी 18 सितंबर को लगने जा रहा है वैसे तो ये आंशिक चंदर ग्रहन होगा जिसका प्रभाव दुनिया भर में रहेगा ये चंदर ग्रहन कुल 4 घंटे 4 मिनट तक रहेगा चंदर ग्रहन पर सूतक ग्रहन से ठीक 9 घंटे पहले शुरू होता है और ग्रहन समाप्थ होने पर ही समाप्थ होता है जोदिश शास्त्र के अनुसार चंदर ग्रहन की शुरुआ सुबर 6 बच कर 12 मिनट से होगी और समाप्ती 10 बच कर 17 मिनट पर होगी ग्रहन के समय भारत में दिन रहेगा, इसलिए चंदर ग्रहन मानने नहीं होगा, जोदिश के अनुसार उसी ग्रहन का सूतक काल माना जाता है, जो खुली आँखों से द्रिस्टी कोचर हो, इस साल का पहला चंदर ग्रहन 25 मार्श यानी गोली की दिन लगा था, जोदिश शास् इस चंदर ग्रहन का कुछ राशियों के लोगों पर खासा नाकारात्मक प्रभाव पार सकता है, ऐसे में इस राशी के लोगों कुछ साब्धान बहने की जरूत है